आरसीएम के सात अजूबे प्रोडक्ट्स। दोस्तों अजूबा क्या होता है आपको पता है? आपने दु, दुनिया के सात अजूबे तो सुने ही होंगे, जिसमें से एक ताजमहल भी है, है ना, आपने जरूर सुने होंगे। तो ये अजूबा होता क्या है? अजूबा मतलब होता है कोई ऐसी अद्वितीय चीज, कोई ऐसी नायाब चीज जो केवल एक ही है और वो शायद दूसरी बन भी नहीं सकती, और अभी तो फिलहाल वो चीज पूरे दुनिया में एक ही है। तो उसी के लिए आज उसी के अकॉर्डिंग मैं आपको बताने वाला हूं आरसीएम के सात अजूबे प्रोडक्ट्स, जो आपको केवल आरसीएम में मिलेंगे और कहीं मिलने के चांसेस नहीं है। मिल भी जाएंगे तो उससे हटकर होंगे, थोड़ा सा कुछ उसमें अलग हो सकता है, इस जैसे तो नहीं ही होंगे। तो दोस्तों आइए जानते हैं वो कौन से सात अजूबे प्रोडक्ट्स है। एक बार फिर से आपको कह देता हूं, इस ट्रेनिंग को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि मैं इस तरीके की ट्रेनिंग केवल आपके लिए बना रहा हूं। और मैं ये चाहता हूं कि हर कोई व्यक्ति भले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करे ना करे, लेकिन ट्रेनिंग को एंड तक जरूर देखे और वो ज्ञान लेकर ही इस वीडियो से हटे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला प्रोडक्ट है वेजिटेरियन बाइट्स। अब ये गुड डॉट का जो वेजिटेरियन बाइट्स है, लोग इसको बहुत हल्के में लेते हैं, लेकिन इसके प्रति सोच को नहीं देखते हैं, लोग इस प्रोडक्ट को पहचानते नहीं है। तो ये प्रोडक्ट क्या है मैं आपको ये बता दूं, ये एक प्रोडक्ट है the best meat happens to be plant based. ये प्लांट बेस्ड मीट जैसा प्रोडक्ट है। प्लांट बेस्ड मीट ये क्या होता है दोस्तों, इसी के बारे में आगे जाने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, ये एक प्रोडक्ट नहीं है। आप कहेंगे प्रोडक्ट नहीं है मतलब क्या? जी हाँ, ये कोई प्रोडक्ट नहीं है, ये एक सोच है, ये एक क्रांति है, ये एक पुण्य है, ये एक परिवर्तन है। कैसे? आपका जरूर ये क्वेश्चन आएगा। तो दोस्तों इस ट्रेनिंग को, इस प्रोडक्ट की एंड तक आप देखेंगे तो आपको ये समझ में आ जाएगा कि जी बिल्कुल ये एक सोच है, एक क्रांति है, परिवर्तन एक पुण्य है। दोस्तों हम मीट क्यों खाते हैं? जरूर आप में से कई लोग जरूर मीट खाते होंगे, नॉनवेज खाते होंगे, चिकन वगैरह जो भी खाते होंगे। क्यों खाते हैं मैं आपसे पूछता हूं, बताइए मुझे क्यों खाते हो? जी बिल्कुल, आप खाते हो स्वाद के लिए, या फिर कई लोग कहते हैं कि हम हेल्थ के लिए खाते हैं क्योंकि इससे अच्छा प्रोटीन जो मिल जाता है। तो दो ही चीजें हैं, या तो स्वाद के लिए खाते हैं या फिर प्रोटीन के लिए खाते हैं। चलिए ये देखिए, स्वाद के लिए और आपके प्रोटीन के लिए आप इस मासूम से जानवर को काटते हैं। भले ही आप नहीं काटते हैं, लेकिन आप खाते हैं तभी तो ये करते हैं ना दोस्तों। मतलब आप किसी सजीव की हत्या कर रहे हो, एक निर्दोष जानवर की हत्या कर रहे हो, केवल अपने स्वाद के लिए, अपने प्रोटीन के लिए। जबकि स्वाद आपको कहीं और से भी मिल जाएगा, प्रोटीन भी आपको इससे भी अच्छी अच्छी चीजें मिल जाएगी। तो क्या ये सही है?
आप खुद बताइए ना। तो दोस्तों, इसलिए good dot vegetarian bites market में आया, आरसीएम में आया। इसने कहा कि मैं आपको स्वाद दूंगा नॉनवेज जैसा और प्रोटीन नॉनवेज से ज़्यादा दूंगा। तो दोस्तों, क्या ये एक अच्छी सोच है कि नहीं है? क्या ये एक परिवर्तन है कि नहीं है? आपको मीट जैसा टेस्ट दे रहा है, प्रोटीन भी अच्छा दे रहा है, लेकिन इससे कोई जानवर नहीं करता है, क्योंकि ये फुल्ली वेजिटेरियन प्रोडक्ट्स है दोस्तों। ये कुछ इंग्रेडिएंट से बनाया हुआ है जो मैं आगे आपको बताऊंगा। ये फुल्ली वेजिटेरियन है, इससे कोई सजीव की हत्या नहीं हुई है दोस्तों, समझ गए ना। एक बहुत बड़े लीडर थे, उन्होंने बता रहे थे कि जो खाना होता है ना, अन्न होता है, अन्न, तो जैसा अन्न होता है वैसा मन होता है। आप सोचिए, आप किसी जानवर को काट करके जब खा रहे हैं तो आपका मन कैसा हो जाएगा उससे? बहुत बहुत ही नेगेटिव हो जाएगा दोस्तों, बहुत ही नेगेटिव हो जाएगा, क्योंकि जैसा अन्न वैसा मन दोस्तों। इसलिए ध्यान रखिए, कभी भी किसी सजीव को काट करके खाने की जरूरत नहीं है। आप भले गुड डॉट वेजिटेरियन बाइट्स खाइए ना खाइए, इस ट्रेनिंग को आगे देखिए ना देखिए, लेकिन एक वादा जरूर कीजिए, नॉनवेज को आप जरूर छोड़ देंगे। चलिए आगे बताता हूँ मैं आपको, जो मीट होता है उसकी तुलना करते हैं गुड डॉट वेजिटेरियन बाइट्स से as a nutrition value. Protein की बात कर रहे हैं, जिसके लिए आप मीट को खा रहे हो, किसी अच्छे से अच्छे मीट में भी आपको 20 ग्राम प्रोटीन मिल जाएगा, वो भी अशुद्ध प्रोटीन। लेकिन गुड डॉट वेजिटेरियन बाइट्स में 28 ग्राम प्रोटीन मिलेगा आपको, वो भी एकदम शुद्ध। कैल्शियम आपको मीट में नहीं मिलेगा, लेकिन आपको वेजिटेरियन बाइट्स में मिलेगा। कार्बोहाइड्रेट्स वेजिटेरियन बाइट्स में मिलेंगे। कोलेस्ट्रॉल वेजिटेरियन बाइट से नहीं बनता है, जबकि मीट से अच्छा खासा बन जाता है। हाइजीन की बात करते हैं दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट। क्या आपने देखा है मीट कहां पर बनता है? कभी आप जाके देखना उस इलाके में, घुसने की इच्छा नहीं होगी। वहां जाओगे ना, मतलब इतना बेकार आपको लगेगा, आप फटाफट वहां से निकल जाओगे, क्योंकि वहां बदबू इतनी आती है, मक्खियां भिन भिनाती, कुत्ते घूम रहे हैं, मच्छर वगैरह। और आप जाकर के किसी शॉप के अंदर जाएंगे तो वहां भी मक्खियां वगैरह है, सफाई का ध्यान नहीं रखते हैं, गंदी सी बदबू आती है। वहां से आप कोई खाने की चीज ला रहे हो तो सोचो आप क्या खा रहे हो। वहीं गुड डॉट वेजिटेरियन बाइट्स, आप कभी इसकी फैक्ट्री जाकर के देखो, तीन सौ पैंसठ दिन इसकी हाइजीन रहती है, लोग मास्क लगाकर रहते हैं, वहाँ पर हैंड ग्लव्स पहने जाते हैं, फूड सिक्योरिटी का ध्यान दिया जाता है, वहाँ एक मक्खी तक नहीं भिन बनाती है, इस तरीके की हाइजीन वहाँ पर रखी जाती है दोस्तों। तो कहने का मतलब क्या है, हाइजीन बहुत ही इंपॉर्टेंट होती है, हाइजीन से ही तो बीमारियां फैलती है। दूसरा डिजीजेस, ये फोटो देख रहे हो, फोटो किस चीज़ की है? कोविड में याद है ना, ऐसी फोटो बहुत घूमी थी। यानी कोविड हुआ किससे था आपको पता है? जो कहा गया था चाइना से फैला था, चाइना में किसी जानवर को मार करके खाया था किसी ने, तो वहां से बीमारी फैली है। तो सोचो यदि किसी आ, मीट में मान लो या किसी चिकन में बीमारी हुई तो आप कहाँ जाओगे? आप तो उसको खा रहे हो ना। किसी जानवर में बीमारी हुई और आप उसको खा गए, तो सोचिए, आप सोच करके देखिए कि आपके अंदर बीमारी होगी कि नहीं होगी। और दूसरा आजकल होता क्या है ना दोस्तों, छोटे छोटे जानवर जो होते हैं ना, उनको ज़बरदस्ती इंजेक्शन देकर के बड़ा किया जाता है, यानी वो परिपक्व भी नहीं होते हैं, यानी उनके अंदर कुछ पोषण भी नहीं होता है। अगर आप कोई खा रहा है ना पोषण के लिए, तो मैं आपको बता दूं उनके अंदर कुछ पोषण नहीं होता है। आप उसको ज़बरदस्ती खा रहे हैं, उनको इंजेक्शन दे के बड़ा करते हैं, उनमें बीमारियाँ हो जाती है और वही बीमारी आपको भी होने लगती है। दोस्तों मैं मतलब डायरेक्टली आपको बताऊँ तो आपके पेट में कीड़े तक पड़ सकते हैं इन सब चीज़ों से। दोस्तों सोच करके देखो, आप नेट पर सर्च करके देखना कितनी घातक है ये चीज़ें। तो इसलिए डिजीजेस के मामले में मीट नंबर वन है, लेकिन गुड डॉट वेजिटेरियन बाइट्स की कोई सवाल ही नहीं डिजीजेस का, क्योंकि ये प्योर वेजिटेरियन प्रोडक्ट है। इसके अंदर प्लांट बेस्ड चीज़ें डाली गई, जैसे मटर वगैरह डाला गया है, इसके अंदर सोया डाला गया है, जो मैं आपको आगे बताऊंगा। कॉस्ट की बात करें तो भाई साहब मीट जो है महंगा पड़ता है अपने गुड डॉट वेजिटेरियन बाइट्स से, सीधी सी बात है। Ingredients good dot vegetarian bites में सोया प्रोटीन आइसोलेटेड है, जो आपको एनर्जी देता है और मसल हेल्थ के लिए अच्छा होता है। शिया सीड्स है जो इम्यूनिटी को बूस्ट करता है, डाइजेशन के लिए अच्छा होता है। पी प्रोटीन है जो हेल्दी हार्ट के लिए अच्छा होता है। फ्लैक्स सीड है जो ओमेगा का अच्छा सोर्स है। किनोआ सीड्स है जो फाइबर और कैल्शियम की अच्छी सोर्स होती है। दोस्तों एक बार और बात बता दूं मैं आपको कि ये जो बाइट्स है वेजिटेरियन बाइट्स, इसको इस तरीके से तैयार किया गया है कि इसमें पीसेस तैयार ही रहते हैं। आपको ग्रेवी बनानी है और इन पीसेस को उसमें पका देना है बस। इसके बाद मैं स्पेशलिटीज इसकी बता दूं तो नो क्रुएल्टी, आप समझ गए, इससे कोई जानवर को नुकसान नहीं होती, इससे कोई हिंसा नहीं होती। नो डेयरी प्रोडक्ट्स, यानी इतना वेज है कि इसके अंदर कोई ना कोई डेयरी प्रोडक्ट्स भी नहीं डाला गया है दोस्तों। डाइटरी फाइबर है इसके अंदर जो आपको पाचन को अच्छा रखते हैं, साथ में इजी टू कुक है, बहुत ही इजीली बन जाता है। कैसे बनता है आप देखिए। Heat oil and add whole masala, मतलब जो भी आपके ड्राई मसाले आपको डालने हैं वो आप तेल गर्म करके उसमें डाल दीजिए। Add chopped onions and cook well till golden brown, यानी वो जो आप भूनते हैं अपने ऑनियन को वो सिंपली करना है। जिंजर गार्लिक डालना है, टर्मरिक, धनिया पाउडर वगैरह सब आपको डाल देना है और सौ एम एल का पाउडर डालना है। उसके बाद में आपको वेजिटेरियन बाइट्स डालना है और सॉल्ट डालना है, आपके स्वाद के अकॉर्डिंग आपको डालना है और 10 मिनट तक पकाना है। उसके बाद में 300 सौ एम एल पानी डालना है और 10 मिनट तक वापस से पकाना है, वो भी आप धीमी आंच में इसको पका सकते हैं। दोस्तों बस तैयार है आपका। अच्छे से आगे ऊपर से आप धनिया डालना चाहे तो डाल सकते हैं। इसको आप चावल के साथ, रोटी के साथ जिससे खाना है आप खाइए। सच में बता रहा हूँ बहुत ही टेस्टी होता है। आप इसको खा करके देखिए, आप असली वाला मीट भूल जाएंगे दोस्तों। हो सकता है स्टार्टिंग में आपको लगेगा कि उससे बेटर नहीं है, लेकिन धीरे धीरे आपको आदत पड़ जाएगी। और सच में अगर आपको परिवर्तन करना है तो ये प्रोडक्ट जरूर अपनाइए। इसलिए मैंने स्टार्टिंग में क्या कहा था आपको, एक परिवर्तन, एक सोच, एक पुण्य का काम है गुड डॉट वेजिटेरियन बाइट्स। इसकी संपूर्ण जानकारी और भी कुछ आपको जानना है कि कैसे बनाते हैं, क्या करते हैं, सब कुछ मैंने बताया हुआ है। हमारे चैनल पर इसका वीडियो आया हुआ है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। Rcm shining star channel है, इसको सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों एक और बात बता दूं मैं आपको कि इसकी यदि आपको रेसिपीज वगैरह देखने तो कहाँ मिलेगी, आपको गुड डॉट का ऑफिशियल चैनल पर मिलेगी या फिर इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर मिल जाएगी। इसके बाद में दूसरा मुख्य अजूबा, अजूबा कहूंगा मैं, प्रोडक्ट नहीं, bio age, nutricharge bio age. अब आप कहेंगे न्यूट्रीचार्ज बायो एज में ऐसा क्या है? अरे यही तो है साहब, आप देखिए इसके तीन मुख्य कार्य होते हैं। एक तो डिटॉक्सिफिकेशन के लिए, लिवर की कार्यक्षमता बढ़ाने के लिए, लिवर को स्वस्थ रखने के लिए और पाचन क्षमता पर सुधार करने के लिए। लिवर की बात करूँ तो लिवर 500 से भी ज़्यादा कार्य करता है। एक दिल होता है ना दिल, जिसको लोग बहुत ही अच्छा मानते हैं, दिल तो केवल एक ही काम करता है जो रक्त को प्योरीफाई करता है, लेकिन लिवर 500 से भी ज़्यादा कार्य करता है। पोषक तत्वों को रिजर्व करता है, फैट्स का डाइजेशन करता है, डिटॉक्सिफिकेशन करता है, शुगर को बैलेंस रखता है, रक्त संचरण का नियंत्रण करता है और जो पॉल्यूशन से, शराब से जो विषैले पदार्थ अंदर चले जाते हैं ना, उनको बाहर निकालने का भी ये काम करता है। लीवर को बचा कौन सकता है? बायोग्रीन बचा सकते हैं। अगर आपको लीवर अच्छा रखना है तो बायोग्रीन आपको लेना पड़ेगा। बायोग्रीन nutricharge बायोएज एक ऐसा प्रोडक्ट है जिसके अंदर तिरपन बायोग्रीन एक साथ आपको मिलते हैं। नया प्रोडक्ट है, अजूबा प्रोडक्ट है जिसके अंदर तिरपन बायोग्रीन्स मिलते हैं दोस्तों। बायोग्रीन करते क्या क्या है आप देखिए, रिड्यूस लीवर डैमेज को रिड्यूस करेंगे, लीवर को प्रोटेक्शन देंगे और साथ में डिटॉक्सिफिकेशन को स्टिमुलेट करेंगे। इसके अंदर कौन कौन से बायोग्रीन्स है, कुछ कुछ लिखे हुए भी हैं यहाँ पर, जैसे मिल्क थिसल है, सी बकथॉर्न है, डेंडेलियन लीफ है, मोरिंगा है, या करक्यूमा लोंगा है, एलोवेरा है, जिंजर बियर ऑफिशनेट है, पेपर निगर है, ब्लैक पेपर जो होता है हमारा, लॉन्ग पेपर भी है इसके अंदर, यानी कई सारी चीज़ें हैं दोस्तों। बॉटनिकल्स भी इसको हम कह सकते हैं। दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि ये कोई साइड इफेक्ट भी नहीं देते हैं। चलिए आगे जानते हैं पाचन के बारे में। पाचन भी हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है, आप सब जानते हैं। पाचन अच्छा रहेगा तो हमारा दिन भी अच्छा रहता है। पाचन अच्छा होगा तो सत्तर तरह की बीमारियां नहीं होगी। अगर पाचन बेकार हुआ तो हमें बहुत सारी बीमारियां हो सकती है। तो दोस्तों ये पाचन बिगड़ता किससे है? ये टॉक्सिन से बिगड़ता है, पॉल्यूशन से बिगड़ता है, शराब से बिगड़ता है, तंबाकू से बिगड़ता है, इन सबसे पाचन बिगड़ जाता है। उत्तम पाचन के लिए चाहिए एंजाइम्स, और सही बात बता रहा हूँ मैं, nutricharge बायोएज में 16 तरीके के एंजाइम्स है, 16 डाइजेस्टिव एंजाइम्स दोस्तों किसी में भी नहीं मिलेंगे आपको, nutricharge बायोएज में मिलेंगे, जो proteins, fats, complex carbohydrates and fibres के ब्रेकडाउन में सहायता देता है, साथ में डाइजेशन को इंप्रूव करता है, और न्यूट्रिएंट के एब्जॉर्प्शन यानी जो पोषक तत्व होते हैं उनका अवशोषण की क्षमता को भी बढ़ाता है। इसके अंदर 10 बिलियन प्रोबायोटिक्स है दोस्तों, 10 बिलियन प्रोबायोटिक्स जो गट हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं, गट लाइनिंग के लिए अच्छे होते हैं और इम्यून सिस्टम के लिए अच्छे होते हैं। इसके अंदर एक प्रीबायोटिक भी है, इनुलिन, जो गुड बैक्टीरिया के ग्रोथ को प्रमोट करता है। दोस्तों nutricharge बायोएज कैसे लेना है, क्या करना है, कब लेना है, इसके बारे में एक वीडियो बनाया हुआ है, आप उसको देखेंगे तो आप सारी की सारी इंफॉर्मेशन ले लेंगे। ये भी आपको मिलेगा हमारे चैनल पर, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दिया जाएगा। दोस्तों सबसे बड़ी बात है कि इसकी आप जो नॉलेज है इसको पढ़ भी सकते हैं हमारी वेबसाइट से, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, और साथ में आप उसको अलग अलग ट्रांसलेट करके भी पढ़ सकते हैं। इसी प्रकार से जो गुड डॉट वेस्टर्न बाइट्स मैंने बताया था उसकी भी आप नॉलेज ले सकते हैं हमारी वेबसाइट से। तो बात करूं मैं nutricharge बायोएज की दोस्तों, अजूबा है कि नहीं है? इसके अंदर बहत्तर तरह के न्यूट्रिएंट्स है, जिसमें बायोग्रीन्स भी है, डाइजेस्टिव एंजाइम्स भी है, टेन बिलियंस बायोटिक्स भी है, प्रीबायोटिक्स प्रोबायोटिक्स दोनों है, मतलब हर तरीके की चीज़ इसके अंदर है। यदि आपको अपना लीवर अच्छा रखना है, अपना पाचन अच्छा रखना है, डिटॉक्सिफिकेशन अच्छा रखना है, तो आप इसको जरूर लीजिए। जो शराब पीते हैं उनको तो ये गारंटेड लेना ही लेना चाहिए दोस्तों। चलिए आगे तीसरा हमारा अजूबा आज का प्रोडक्ट है nutricharge किड्स। दोस्तों सबसे मेरा फेवरेट प्रोडक्ट है। चलिए जानते हैं इसके बारे में दोस्तों। बच्चे के मानसिक, शारीरिक और शैक्षणिक विकास के लिए बेटर है। मानसिक यानी आपका यदि बच्चा मानसिक रूप से कमजोर हो, वो ज़्यादा बोलना नहीं आता हो या कोई स्मृति में दिक्कत हो, तो ये काम करेगा। शारीरिक यानी उसकी ग्रोथ नहीं हो रही है, डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, चल फिर नहीं पा रहा है, तो उसके लिए भी एक काम करेगा, हाइट वगैरह बढ़ाने के लिए। शैक्षणिक विकास यानी उसके नंबर कम आ रहे हैं, वो ध्यान नहीं दे पा रहा पढ़ाई में, तो उसके लिए भी ये काम आएगा। तो दोस्तों ये है nutricharge किट, जिसके अंदर 48 वाइटल न्यूट्रिएंट्स डाले गए हैं। दुनिया का पहला ऐसा पोषक तत्व बच्चों के लिए जिसके अंदर 48 न्यूट्रिएंट्स डाली गई है, जिसके अंदर डीएचए भी है जो मस्तिष्क के लिए अच्छा है, प्रोबायोटिक्स भी है, कुछ बॉटेनिकल्स भी है, विटामिन एंड मिनरल्स भी है, प्रोटीन्स भी इसके अंदर डाले गए हैं। दोस्तों इसके जो मुख्य पोषक तत्व है उनके कुछ फायदे आपको यहाँ पर देखने को मिल रहे हैं। शरीर के बेहतर विकास के लिए मसल मास को बढ़ाते हैं, इम्यूनिटी को बढ़ाते हैं, मस्तिष्क को स्वस्थ रखते हैं और सक्रिय रखते हैं, ऊर्जा को बढ़ाते हैं, हड्डियों को मजबूत करते हैं, लंबाई वजन वगैरह को भी बढ़ाते हैं और मौखिक समझ में वृद्धि करते हैं। साथ में आंत के स्वास्थ्य को भी बनाए रखते हैं और पाचन में भी सुधार करते हैं। दोस्तों nutricharge किड्स दो से तेरह साल के बच्चों को दिया जा सकता है यदि आपको उनकी हाइट बढ़ानी है वगैरह वगैरह, हर चीज़ के लिए काम आता है दोस्तों। दोस्तों आप मार्केट के जो बेकार से ब्रांड्स अगर वो लेकर आएंगे तो उसमें न्यूट्रिएंट्स बिल्कुल भी कम मिलते हैं, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिए। nutricharge किड्स बनाने के लिए आपको यहाँ पर दिया गया है, इसका मैंगो फ्लेवर भी है, आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं, चॉकलेट इसका शेक भी बना सकते हैं। इसको दूध में मिलाकर पियेंगे और स्वादानुसार नमक सॉरी शक्कर डाल देंगे तो बहुत ही अच्छा रहेगा। इसका भी वीडियो आया हुआ है जिसपे दो लाख व्यूज़ है दोस्तों, बहुत ही अच्छा वीडियो, इसको आप देख सकते हैं कब कैसे क्या लेना है इसके बारे में आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। सबसे बड़ी बात, ये जो nutricharge किट्स है ये क्लिनिकली प्रूवन है, तो और भी अच्छी बात है। चलिए आगे जानते हैं। चौथा हमारा अजूबा प्रोडक्ट आज का nutricharge वुमन। दोस्तों आपका फेवरेट प्रोडक्ट मैं मान सकता हूँ इसको, बहुत ही लोकप्रिय प्रोडक्ट है, बहुत ही अच्छी सेल होती है इसकी। ये विशेषकर महिलाओं के लिए, इसके अंदर 50 एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स है दोस्तों। अब क्या करता है क्या नहीं बताता हूँ मैं आपको। इसके अंदर तेरह फ्रूट ब्लेंड्स हैं, जैसे चेरी है, नोनी है, पाइनएप्पल है, पोमेग्रेनेट है, एसरोला चेरी है, ब्लैकबेरी है, ब्लूबेरी है, ग्रेप है, कीवी है, एप्रिकॉट है, एवोकाडो है, मैंगोस्टीन और स्ट्रॉबेरी है, जो स्किन को प्रोटेक्ट करने में बहुत ही अच्छे होते हैं, एंटी एजिंग के लिए भी बहुत ही बढ़िया रहते हैं।
दो कैटोनाइट्स है, ल्यूटिन और लाइकोपिन, जो आपकी आई हेल्थ को अच्छे रखेंगे और एंटी एजिंग के लिए अच्छे रहेंगे। इसके अंदर पांच एसेंशियल अमीनो एसिड्स है जो आपके एनर्जी लेवल को बढ़ाते हैं और कैल्शियम के एब्जॉर्प्शन में अच्छे होते हैं। ये महिलाओं के प्रोडक्ट के दोस्तों, मैं महिलाओं के फायदे बता रहा हूँ। फोर स्पेशल बॉटनिकल्स है इसके अंदर जो पीएमएस के जो भी प्रॉब्लम्स होती है उसके लिए अच्छा रहेगा, बोन्स को प्रोटेक्ट करता है और स्किन का मॉइस्चर के भी लिए भी अच्छा होता है। विटामिन है इसके अंदर, vitamin A, C, E, B, vitamin D, K, काफ़ी सारे इसके अंदर विटामिन है जो इम्यूनिटी को सपोर्ट्स करते हैं, बोन्स को स्ट्रेंथ करते हैं, फैटिक को रिड्यूस करेंगे, ब्रेन हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं और स्किन, हेयर, नेल वगैरह सबके स्वास्थ्य को ये बरकरार रखेंगे। कुछ मिनरल्स भी है इसके अंदर, कुछ नहीं, तेरह मिनरल्स है जो हीमोग्लोबिन लेवल को बढ़ाते हैं, मसल्स के लिए अच्छे होते हैं, बोन्स के लिए अच्छे होते हैं, इम्यूनिटी को बरकरार रखते हैं और हार्ट और ग्लूकोज हेल्थ को बनाए रखते हैं, यानी बीपी शुगर तो ये होना ही नहीं देगा। दोस्तों होता क्या है ना, जब हम छोटे होते हैं तब लड़का लड़की जब छोटे होते हैं तब इनके पोषण की क्षमता बराबर ही रहती है, पोषण दोनों को बराबर तो चल जाता है। लेकिन जब ये किशोरावस्था में पहुंचते हैं तो महिलाओं में कुछ प्रॉब्लम्स होती है या कुछ चेंजेस होते हैं जिसको हम ये जो इनके एमसी वगैरह होती है उस वजह से तो उनको कुछ आवश्यक पोषण चाहिए होता है, कुछ अतिरिक्त चाहिए होता है लड़कों के मुकाबले। होता क्या है, उनको पोषण मिलता नहीं और अनीमिया हो जाता है। अनीमिया आज देखिए कितना फैल रहा है, 68.4% children and 66% women suffered from anaemia. दोस्तों बहुत ही बड़ी बात है। अनीमिया से थकान हो जाती है, छाती में दर्द होने लगता है, प्रेगनेंसी में दिक्कत आती है, बालों का झड़ना, नेल्स की दिक्कत, डिप्रेशन वगैरह कई सारी चीज़ें होती है। क्यों? क्योंकि न्यूट्रिशन सही नहीं मिलता है। और न्यूट्रिशन सही मिलता क्यों नहीं? क्योंकि हमारे खाने में आज न्यूट्रिशन सही नहीं मिलता है। तो न्यूट्रिशन के बिना और भी कई सारी प्रॉब्लम्स हो जाती है, जैसे चिड़चिड़ापन, डिप्रेशन, तनाव, उदासी, चिंता, गुस्सा, ये सब आपको देखने को मिलेगा जब एक लड़की अठारह साल सॉरी तेरह साल के ऊपर हो जाती है, यानी किशोरावस्था में पहुंच जाती है, क्योंकि उसको अच्छे से न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहा है। इसलिए nutricharge वुमन लेना चाहिए। इसके कुछ मुख्य फायदे बता दूं मैं आपको, वैसे तो आपको बता दिए, लेकिन कुछ और मुख्य बता, बता दूं तो हीमोग्लोबिन को बढ़ाना, मासिक धर्म से जुड़े सभी चीज़ों को सही करना, हार्मोनल कार्य को बढ़ाना, लंबे और चमकदार बालों के लिए अच्छा, नाखूनों के स्वास्थ्य में प्रभावी, ऊर्जा व स्टेमिना में लाभदायक और हड्डियों को भी मजबूत रखने में यह सहायक होता है। मैं बता दूं आपको दोस्तों, एक टैबलेट यदि आप nutricharge वुमन की लेंगे तो उसमें आपको एक गिलास जितना कैल्शियम मिल जाता है। तो सोचिए, तो केवल एक न्यूट्रिएंट की बात करी, बाकियों की करूं तो इसमें क्या क्या है दोस्तों। दोस्तों मैं आपको बता दूं इसके अंदर तेरह फ्रूट ब्लेंड्स डले हुए हैं जो मैंने अभी आपको बताए हैं, सब सौ सौ एम जी डले हुए हैं। nutricharge वुमन का भी एक अच्छा सा वीडियो है जिसपे एक लाख से ज़्यादा व्यूज़ है, ये भी आपको हमारे चैनल पर मिल जाएगा। इसमें मैंने संपूर्ण जानकारी दे रखी है किसको लेना है, कैसे लेना है, कब लेना है। आगे बात करते हैं हमारा आज का पांचवा अजूबा। दोस्तों पांचवें से पहुंचने से पहले मैं आपको बता देता हूं, ये जो जो भी जानकारी बता रहा हूं ना दोस्तों, सब मैंने यूज़ किया हुआ है, इसके टेस्टिमोनियल्स मेरे पास है, इसलिए बता रहा हूँ, कोई फेक जानकारी नहीं है। आइए nutricharge गेनर पर चलते हैं। फिर से बता देता हूँ, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा साथियों, इसी तरह की ट्रेनिंग आती रहेगी।
nutricharge गेनर की बात करें दोस्तों, इसके अंदर सत्रह गुणकारी हर्बल औषधियों का संगम है। आप देख रहे हो ना, जो भी प्रोडक्ट बता रहा हूँ ना मैं, वो सब अजूबे हैं। अब ये ऐसा अजूबा प्रोडक्ट है जिसके अंदर सत्रह गुणकारी हर्बल औषधियां हैं, सत्रह। अब वो मैं जो आपको बताऊंगा ना, वो आप कहोगे कि इस एक एक इंग्रेडिएंट के अलग अलग प्रोडक्ट मिलते हैं मार्केट में, लेकिन यहाँ पर आपको सत्रह तरीके का बॉटनिकल्स या कह लो या जड़ी बूटियाँ कह लो, वो एक ही प्रोडक्ट में मिल रही है, तो बहुत बड़ी बात है। जैसे पाइन बार्क एक्सट्रैक्ट, इसके अलग से प्रोडक्ट मिलते हैं कई कंपनियों में। ये एक बहुत ही महंगा इंग्रेडिएंट होता है। इसमें पाया जाने वाला एंटीऑक्सीडेंट मसल में रक्त प्रवाह को बढ़ाता है। खिलाड़ियों के भारी ट्रेनिंग से हुए नुकसान की जल्दी रिकवरी के लिए भी असरदार होता है। ये अच्छा इम्यूनिटी बूस्टर भी होता है पाइन बार्क एक्सट्रैक्ट। अश्व इसके अंदर अश्वगंधा है, शरीर में प्रोटीन को बढ़ाता है, शरीर का वजन बढ़ाता है और इसके एक स्कूप में बारह सौ एम जी अश्वगंधा होता है दोस्तों। आप देखेंगे मार्केट में कई प्रोडक्ट मिलते हैं जो पूरे के पूरे अश्वगंधा के होते हैं, लेकिन उसके अंदर भी बारह सौ एम जी अश्वगंधा होता ही नहीं है। तो दोस्तों ये बहुत सोचने की बात है आपके लिए। तीसरा, इसके अंदर शतावरी है। शतावरी शक्ति को बढ़ाती है, तनाव को कम करने में सहायक होती है और एंटी एजिंग गुण होते हैं इसके अंदर। अंगूर है इसके अंदर, विटामिन और मिनरल से भरपूर होता है अंगूर, शारीरिक दुर्बलता को दूर करता है और दिल की सेहत के लिए अच्छा होता है। यानी आप देख रहे हो ना, इसके अंदर जो इंग्रेडिएंट है वो ओवरऑल हेल्थ के लिए अच्छे होते हैं। बादाम है, बादाम तो आप सबको पता ही होगा, मेमोरी को बढ़ाता है, न्यूट्रिशन से तो भरपूर होता है, शारीरिक शक्ति का अच्छा स्रोत होता है बादाम। खजूर है इसके अंदर, शरीर को मजबूत बनाता है, आयरन का अच्छा स्रोत होता है, पाचन के लिए अच्छा होता है, साथ में अन्य पोषक तत्वों का अवशोषण भी करता है खजूर। गोक्षुरा है इसके अंदर, यौन शक्ति में सुधार, महिलाओं की सेहत में फायदेमंद और किडनी के लिए अच्छा होता है। गोक्षुरा के भी कई सारी कंपनी में अलग से प्रोडक्ट आते हैं दोस्तों, जिसमें गोक्षुरा इतना नहीं होता जितना nutricharge गेनर में आपको मिल जाएगा। ये बहुत बड़ी बात है। इलायची है इसके अंदर, भूख को नियंत्रित करती है इलायची, भोजन के पाचन के लिए अच्छी होती है, अवशोषण को बेहतर बनाती है। तो लोग, कई लोग कहते हैं ना nutricharge गेनर क्यों ले, तो मैं आपको बताता हूँ, यदि आपको ओवरऑल विकास चाहिए अपने शरीर का तो आपको ये nutricharge गेनर जरूर लेना चाहिए। गेनर मतलब क्या है? गेनर यानी आपकी हेल्थ को ये गेन कर रहा है, ना कि आपके वेट को गेन कर रहा है। आप ये ध्यान दीजिए। पीपली है इसके अंदर, जो कॉन्स्टिपेशन में असरदार होती है और अन्य पोषक तत्वों के अवशोषण में भी सहायक होती है। दसवां है काली मिर्च। दोस्तों ये सब वही चीज़ें जो आपके घरों में यूज हो रही है। एक अच्छा एंटीऑक्सीडेंट होता है काली मिर्च, पाचन के लिए अच्छा होता है, इम्यूनिटी बूस्टर होता है। आप देखेंगे कि मैं आपको तीन तीन चार चार फायदे बता रहा हूँ, क्योंकि इसके इतने सारे फायदे होते हैं, मैं बताऊंगा तो ये शायद दो तीन घंटे की ट्रेनिंग भी कम पड़ जाएगी, इसलिए मैं आपको मुख्य मुख्य फायदे बता रहा हूँ। केला है इसके अंदर, जो ऊर्जा और ताकत से भरपूर होता है। इसका पाउडर कार्बोहाइड्रेट्स और मिनरल्स में भरपूर होता है दोस्तों। दोस्तों कितनी अच्छी प्रेजेंटेशन मैंने बनाई है, मुझे खुद को अच्छी लग रही है। मैं आपको बता देता हूँ ये प्रेजेंटेशन के अगर आपको पीडीएफ वगैरह चाहिए तो आप व्हाट्सएप पे मुझसे मांग लिया करो, डिस्क्रिप्शन में सबके लिंक दे रखता हूँ मैं, आप मुझसे बेझिझक मांग लिया करो। बस मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर देना।
सेब है इसके अंदर, न्यूट्रिशन से भरपूर है, इसका सत्व सेहत के लिए अनेक फायदा देता है। लोग कहते हैं ना, an apple a day keeps doctor away, है ना, मतलब एप्पल तो आपको फायदे पता ही है कितना सारा फायदे होते हैं इसका। जीरा है जो भूख के लिए अच्छा होता है, डाइजेशन के लिए काफी अच्छा माना जाता है जीरा। अदरक है जिसके अंदर सूजन रोधी गुण होते हैं और ये अच्छी इम्यूनिटी बूस्टर भी होती है, इसलिए तो चाय में मिला मिला के पीते हैं ना, गले वाले के लिए अच्छी होती है। आंवला विटामिन सी से भरपूर है, इम्यूनिटी के लिए अच्छी होती है, कोशिकाओं का पुनर्निर्माण में अच्छी होती है और एनर्जी से भरपूर होती है। दोस्तों यहाँ पर हम थोड़ा सा फास्ट चल रहे हैं क्योंकि मुझे ये फायदे जल्दी से जल्दी कवर करना, मैं नहीं चाहता कि ज़्यादा लंबा ट्रेनिंग सेशन हो जाए। हाँ होता है लंबा, लेकिन मेन मेन जानकारी आपको मिल जानी चाहिए। दोस्तों घी है इसके अंदर यार, घी सोचिए आप कितनी अच्छी अच्छी चीज़ें हैं इसके अंदर, जो उचित मात्रा में सेहतमंद होता है और शरीर में परिवहन का काम करता है। शहद है इसके अंदर, इसके फायदे आप जानते ही होंगे, ये तुरंत ऊर्जा देता है, गुड कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं इसके अंदर, अनेक पोषक तत्वों से भरपूर होता है, नेचुरल स्वीटनर होता है। दोस्तों मैं बताऊं आपको, माना जाता है कि शहद एक ऐसी चीज़ है जिसके अंदर सबसे ज़्यादा पोषक तत्व पाए जाते हैं, तो सोचिए हमारे लिए कितना फायदेमंद है। इसका भी संपूर्ण वीडियो आपको देखना है तो आप मेरे चैनल पर जाइए, पचास हज़ार से ज़्यादा इस पर भी व्यूज़ आ चुके हैं। छठा है गा हमारा health guard rice bran oil. दोस्तों इससे तो आप परिचित होंगे ही, अभी पिछली बार मैंने ट्रेनिंग दी थी इसकी। ये तो सबसे पहले डालना चाहिए था, मैंने सबसे लास्ट में डाला है क्योंकि इसकी जानकारी मैं पहले ही दे चुका हूँ। हेल्थ गार्ड राइस ब्रान ऑयल का संपूर्ण ट्रेनिंग मैं आपको दे चुका हूँ, अभी अभी कुछ कुछ टाइम पहले ही मैंने इसकी ट्रेनिंग दी है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, आप उसको अच्छे से देख लीजिए। दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, ये तेल बहुत ही अच्छा है, पेटेंटेड टेक्नोलॉजी से बनाया गया है, मार्केट में सबसे ज़्यादा तेल है और आरसीएम में इस तरीके का तेल मिलेगा और आपको कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि health guard is the best. ये क्यों है आप वीडियो में देखेंगे तो ज़्यादा अच्छे से पता लगेगा। उसी प्रकार से गामा ओरिजिनल है, इसकी भी ट्रेनिंग मैंने आपको दे रखी है, अभी अभी देख लीजिए, यहाँ लिखा है थर्टीन डेज एगो, अभी दस दिन पहले ही मैंने आपको ये ट्रेनिंग दी है, तो आप उसको देख लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा। क्यों फायदेमंद है, कैसे लेना है, सब कुछ मैंने उसमें बताया हुआ है। गामा ओरिजिनल होता क्या है, ये राइस ब्रान ऑयल से ही निकाला गया एक पदार्थ होता है, एक तत्व होता है जिसको जापान में सबसे पहले निकाला गया था और सबसे बड़ी बात है इंडिया में ये न्यूट्रास्यूटिकल के रूप में अनुमोदित किया गया है। ये कोलेस्ट्रॉल के लिए, बीपी के लिए, शुगर के लिए हर तरीके से फायदेमंद होता है। अभी दो दिन पहले भी मैंने एक वीडियो दिया था गामा ओरिजिनल के ऊपर, जिसमें मैंने आठ फैक्ट्स बताए थे कि क्यों गामा ओरिजिनल एक छोटा डॉक्टर है। तो उस वीडियो को आप जरूर देखिएगा, आपको सारी चीज़ें पता लग जाएगी। मैंने उन चीज़ों को वापस रिपीट इस ट्रेनिंग में इसलिए नहीं किया है क्योंकि एक बार आप वापस देखोगे तो बोर हो जाओगे, इसलिए आप उसी वीडियोस को वापस जाकर के देखोगे तो बहुत बढ़िया रहेगा। ये ट्रेनिंग है, ये जूम पर लाइव है, लेकिन आपको यूट्यूब पर भी देखने को मिल जाएगी। इसके बाद में दोस्तों मैं बता दूं आपको, ये हमारा चैनल है जिस पे 77 के से ज़्यादा सब्सक्राइबर्स हैं। आप लोगों ने इसको बहुत प्यार दिया है, इसलिए यदि आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो ये जो ब्लैक कलर का बटन है इसको दबा करके सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। सब्सक्राइब करना एकदम फ्री होता है। एक बार आपका फिर से स्वागत करता हूं, एक बार आपका फिर से धन्यवाद करता हूं हमारे इस चैनल पर, हमारे आज के इस ट्रेनिंग सेशन पर। इसको सब्सक्राइब करना ना भूलें क्योंकि इस तरीके की ट्रेनिंग्स लगातार आती रहेगी। आप देखेंगे पिछले दस दिनों में मैंने खूब सारी ट्रेनिंग्स आपको ऐसी दी है जो आपने कहीं नहीं देखी होगी। अब आपको मैं इस तरीके की नॉलेज देने वाला हूँ अपने अगले ट्रेनिंग सेशंस में जो आपने कभी नहीं देखी होगी। इस तरीके के sales training, प्रोडक्ट नॉलेज, हर तरीके की नॉलेज देने की आपको मैं कोशिश करता रहूंगा। बस आपका प्यार बना के रखिए, इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते रहिए, शेयर करते रहिए। मिलते हैं अगले ट्रेनिंग में, धन्यवाद।